तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की कस्टमाइजेशन बताने वाला हूँ, जिससे आप अपने samsung galaxy की जो होम स्क्रीन है बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर पाएंगे और बहुत ही यूजफुल बना पाएंगे। तो क्या ये फीचर है, कैसे मिलेगा या कैसे अपने samsung galaxy की होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन कर पाएंगे, सारी डिटेल मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले हो सके। मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक भी फॉलो कर लेंगे। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि बताया, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की कस्टमाइजेशन बताने वाला हूँ, जिससे आप अपने samsung galaxy को काफी हद तक कस्टमाइजेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले कस्टमाइजेशन का फीचर ये मिला है कि आप डायरेक्टली यहीं से ही होम स्क्रीन से डायरेक्टली फाइंडर ऐप को एक्सेस कर पाएंगे, जिससे आप किसी भी ऐप को तुरंत ही फाइंड कर पाएंगे। जैसे आपको किसी भी ऐप को फाइंड करना है, सिंपल नीचे की तरफ आप यहाँ पर ड्रैग करेंगे और ये फाइंड, फाइंडर ऐप का खुल जाएगा आइकन। जैसे कि आप देख रहे होंगे, सिंपल ही मैं नीचे की तरफ ड्रैग कर रहा हूँ और सिंपल ही वो फाइंडर ऐप का ऑप्शन खुल रहा है। तो यहाँ से आप डायरेक्टली कोई सी भी ऐप को फाइंड करना हो, आप सिंपल नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे और यहाँ से कोई सी भी ऐप को आप यहाँ से फाइंड आउट कर पाएंगे। तो सबसे पहला जो कमाल का फीचर वो ये है। तो मैं जो है आपको हिडन टिप्स देते हैं, देने वाला हूँ या हिडन फीचर बताने वाला हूँ, उसके लिए आपको जाना होगा गुड लक वाली ऐप के अंदर। एक हिडन टिप और ये है, आप देखेंगे मेरे मोबाइल में जो ऐप का साइज है आपको दिख रहा होगा बहुत छोटा दिख रहा है, आप देख सकते हैं बहुत छोटा दिख रहा है, ये भी उसी की तरह ही होता है। तो आपको मैं कुछ ऐसा हिडन फीचर बताने वाला हूँ होम स्क्रीन के। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गुड लक वाली ऐप में चले आना है। गुड लक वाली ऐप के अंदर जाने के बाद आपको एक उसमें एक मॉड्यूल मिलता है, मेकअप में या लाइफ अप में मिल जाएगा, होम अप वाला, उसमें चले आना है। उसमें जाने के बाद आपको कर लेना है सबसे पहले इस ऐप को अपडेट। अगर अपडेट नहीं है तो पहले अपडेट कर लेना, हो सकता है ये अपडेट नहीं होगा तो आपको ये फीचर ना मिले, क्योंकि अभी रिसेंटली अपडेट में ही रोल आउट किए गए हैं। अब यहाँ पर आप देखें तो सबसे पहला फीचर बता दूं वो है फाइंडर एक्सेस का। अब फाइंडर एक्सेस में आप यहाँ पर जाके उसको होम स्क्रीन पे अलाउ कर दीजिए और उसके बाद जैसे ही आप होम स्क्रीन नीचे करेंगे, होम स्क्रीन ड्रैग करेंगे तो सीधा आप फाइंडर ऐप को एक्सेस कर पाएंगे। तो सबसे पहला कमाल का फीचर वही है। उसके बाद बात करें सेकंड फीचर की, वो है ऐप आइकन सेटिंग्स की। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैक्सिमम ये ऐप जो रहते हैं इसका साइज रहता है हंड्रेड। मैंने यहाँ पर सेट करा, उसको ऑफ करा तो आप देखेंगे हंड्रेड ऐप का साइज जो है काफी बड़ा दिख रहा है और मैंने उसको कर रखा है, तो मैंने उसको कर रखा है छोटा। तो आप देखेंगे मैंने उसको कर रखा है काफी हद तक अस्सी परसेंट तक, आप चाहें तो उसको वन एट्टीन तक भी कर सकते हैं। तो आपको दोनों तीनों ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, पर मुझे छोटा करना ज्यादा अच्छा लगता है, मतलब छोटा या अच्छे से डिजाइन करना ज्यादा अच्छा लगता है, तो आप यहाँ से इसको डिजाइन कर देंगे तो उससे आप इसको डिजाइन कर पाएंगे। तो सेकंड जो फीचर है वो ये है। अब बात करें इसी के अंदर जो थर्ड फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है, वो है फोटोज को लेके। जैसे कि आप देखेंगे मेरे वॉलपेपर, जैसे ही मैं होम स्क्रीन पे या ऐप स्क्रीन पे जाता हूँ बैकग्राउंड पूरा येलो हो जाता है, मेरी फोटोज मेरा वॉलपेपर वो दिखता रहता है। आप भी अगर इस तरीके से कुछ करना चाहते हैं तो आपको यहीं जाना होगा। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है बैकग्राउंड ब्लर कंट्रोल पे। जैसे कि मैंने ब्लर कंट्रोल पे पूरा ही लगा दिया कि मुझे ब्लर नहीं चाहिए, और अगर मैं इसको रिमूव ब्लर को हटा दूं तो अब मेरी फोटो देखेंगे ऊपर आप देखेंगे, जैसे मैं इसको खोलूं अब जैसे कि मैं ऐप स्क्रीन खोलूंगा तो आप देख रहे हैं कि फोटो यहाँ पर आप उसको ब्लर को कंट्रोल कर पाएंगे, कितना ज़्यादा ब्लर है। जैसे मैंने हंड्रेड परसेंट ब्लर कर दिया है और अब मैं ऊपर जाऊंगा तो यहाँ पर ब्लर दिख रहा है, पर अभी ब्लर क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि उसके नीचे वाला यहाँ पर एक्टिवेट है। तो आपको पहले कलर वाले आइकन को इसको ऑफ कर देंगे तो वो वहाँ पर पूरी ट्रांसफर ही खत्म हो जाएगी और वो आपको ब्लर सा दिख रहा होगा। आप देख सकते हैं ऐसा यहाँ पर दिख रहा होगा। अगर आप नहीं चाहते कि ब्लर दिखे तो बैक आएंगे, यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लर वाले को यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे, remove remove of the most of the blur, और अब आप देखेंगे आपको ब्लर नहीं दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर डिजाइन कर सकते हैं और बहुत ही शानदार तरीके से। और अगर कोई बैकग्राउंड कलर लगाना हो स्पेशल, आप यहाँ पर जाएं, उसको कलर जो भी आपको सेट करना हो, जो भी आपको सेट करना हो उसको सेट कर दो, और जब भी आप ऊपर करोगे वो सेट होके आपको दिख जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरीके से ये वाला फीचर काम करता है और बहुत ही शानदार इसमें आपको होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन के फीचर्स मिल जाएंगे, जो कि मुझे बहुत शानदार लगते हैं। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नए अपडेट्स के लिए इसमें एक चीज़ और कर सकते हैं कि आप होम स्क्रीन में जो इतने भी चीज़ है ना वो यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। तो यही नए अपडेट्स है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे नए अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरे वीडियो में तो हमें डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले, और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.